सो नेक्स्ट अब ये डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से डेवलपिंग कंट्रीज़ ने इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पॉलिसी को एक्सपीरियंस किया। इनफैक्ट इसके अंदर मैं एक डॉलर एंड क्रे की स्टडी को भी इनकॉर्पोरेट करूँगा, जहाँ पे उसने डिफरेंट एस्पेक्ट्स देखे कि अगर एक एक रीजन सपोज डेवलप कंट्रीज़ का है, उसने क्या गेन किया एंड then उसके अंदर उसने कुछ डेवलपिंग कंट्रीज़ को ऐड किया और देखा कि किस तरीके से जो मोस्टली डेवलप जो ग्लोबलाइजेशन की तरफ गए हैं या जिन्होंने एक्सपोर्ट ओरिएंटेड पॉलिसीज़ ऑप्ट की थी, उनके क्या रिजल्ट्स रहे ओवरऑल जी डी पीज़ के या ग्रोथ रेट्स के, और जो नॉन ग्लोबलाइजर्स थे या जिन्होंने इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन की पॉलिसी अडॉप्ट की उनके साथ क्या सपोज हुआ। तो अगर हम नाइनटीन फिफ्टीज़ एंड सिक्सटीज़ अर्ली उसकी बात करें, सेवेंटीज़ की इवन, तो वहाँ पे आपके पास जो मोस्टली डेवलपिंग कंट्रीज़ थी उन्होंने हाई टैरिफ रेट्स रखे हुए थे। इवन उसमें पाकिस्तान भी इनफैक्ट शामिल था और इंडिया और यहाँ पे बहुत सी ऐसी दूसरी कंट्रीज़ जिन्होंने टैरिफ रेट इतने ज़्यादा रखे हुए थे, इवन ये टू हंड्रेड से भी क्रॉस कर रहे थे टैरिफ रेट्स, तो टू हंड्रेड परसेंट से मुराद है यहाँ पे। तो वहाँ पे जो प्योरली फॉलो हो रही थी इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पॉलिसीज़ और उसका इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ ये जा रहे थे ख़ास तौर पे सेवेंटीज़ के अंदर, और इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पॉलिसीज़ की तरफ मेजर फोकस रहा, जिसका रिज़ल्ट ये रहा कि आपके पास डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्शन दी इन्होंने, और उस प्रोटेक्शन की वजह से आपके पास इनएफिशिएंसीज आई डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ के अंदर, और जो प्राइसेस थी कंज्यूमर्स के लिए वो बहुत हाई हो गई। वंस अगेन वहाँ पे जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी वहाँ पे इंक्लूडिंग पाकिस्तान, तो ये एक तासुर बिल्ड हुआ सिक्सटीज़ एंड सेवेंटीज़ ख़ास तौर पे कि अब इंडस्ट्रियलाइजेशन का दौर है तो हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाना चाहिए। बट इस टाइम के अंदर जो एक पॉलिसी थी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हाई टैरिफ को रखें ताकि बाहर की कमोडिटीज़ जो हैं यहाँ पे ना आ सकें, हम इनफैक्ट यहाँ पे डोमेस्टिक कंज्यूमर्स के लिए खुद कमोडिटीज़ को बनाएंगे। बट यहाँ पे एक बिला वजह या जिसे आप कह लें कि इकॉनमी के अंदर वो सपोज कंट्री के अंदर वो ताकत नहीं थी जो हम समझ रहे थे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के अंदर हमारे जो लोग हैं इवन वो भी एडजस्ट हो जाएंगे जॉब को लेके या एम्प्लॉयमेंट को लेके। तो उस वक्त ये मसला आया कि आपके पास जो रिसोर्सेज थे वो बहुत ज़्यादा शिफ्ट हुए और मेजर जो कंसर्न रहा वो ये कि नई से नई फैक्ट्रीज़ बनाई जाएं और जो आइडल पड़ी रहीं उस केस के अंदर, और जो लोगों की एडजस्टमेंट थी ख़ास तौर पे जॉब्स पॉइंट ऑफ व्यू से वो काफ़ी ज़्यादा फिर हुई आपकी ट्रेडिशनल सेक्टर्स की तरफ, जहाँ पे हम लोगों ने ऐसा तवज्जो नहीं दी। एंड then once again एक और बड़ा इशू रहा उस पीरियड के अंदर कि आपके पास माइग्रेशन बहुत हुई from rural to urban areas, और वहाँ पे फिर वंस अगेन ये इश्यूज आए कि आपके पास जो जॉब्स थी वो जो अर्बन एरियाज़ के अंदर ख़ास तौर पे वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर आया। तो क्योंकि एक जनरल फिनोमेना बनता जा रहा था कि जो इवन पाकिस्तान में to some extent still it holds कि बहुत से रूरल एरिया से लोग अर्बन एरियाज़ के अंदर आते हैं, तो जॉब प्लेसमेंट भी जो है वो भी मुश्किल हुई उस पीरियड के अंदर, क्योंकि हमने उस तरीके से एक्सपर्टीज़ बिल्ड नहीं की जो इंडस्ट्रियल कंट्रीज़ करती हैं। देन एक और चीज़ जिसने काफ़ी ज़्यादा तंग किया at that time including Pakistan, तो मैं पाकिस्तान की एग्जांपल इस वजह से बार बार दे रहा हूँ क्योंकि ये इसको इजीली आप ट्रैक डाउन कर सकते हैं और इसको इंटरेस्ट लेके स्टडी भी कर सकते हैं for case study of Pakistan, अगर ख़ास तौर पे इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसीज़ को अगर आप देखें तो यहाँ पे हायर कैपिटल इंटेंसिटी थी डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर और आपके पास जो लेबर था ये एब्जॉर्ब नहीं हो रही थी। तो जो मैं बात अभी की कि आपके पास जो दो टाइप की कमोडिटीज़ कमोडिटी प्रोडक्शन होती हैं, like labour intensive commodities and capital intensive commodities की प्रोडक्शन होती है। तो यहाँ पे कैपिटल इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा थी, that means कि आपके पास लेबर की नस्बत कैपिटल को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा था। उस केस के अंदर जो इसका अल्टीमेट रिजल्ट आना था वो अनएम्प्लॉयमेंट की फॉर्म के अंदर ही आना था, और यही चीज़ डेवलपिंग कंट्रीज़ ने एक्सपीरियंस की। और यहाँ पे जो है एक इंटरेस्टिंग फैक्ट अगर देखा जाए उस टाइम के अंदर, वहाँ पे ये नज़र आता है, जैसे इंडिया की एग्जांपल देते हैं, बड़ी फेमस एग्जांपल है कि India basically capital intensive country तो रहा ही नहीं, क्योंकि वहाँ पे को जो कमोडिटी की प्रोडक्शन है वो कैपिटल इंटेंसिव बहुत ज़्यादा की गई, क्योंकि कैपिटल की शॉर्टेज ज़्यादा थी। ये कंट्री लेबर अबंडेंट था, जो हमारी बेसिक ट्रेड थ्योरीज को अगर हम याद करें तो उस केस के अंदर ये था कि जो फैक्टर आपके पास अबंडेंट है आप उसको ज़्यादा यूज़ करें। तो इस केस के अंदर इंडिया ने इसका रिवर्स किया, जहाँ पे कैपिटल को ज़्यादा यूज़ किया गया और इतना यूज़ किया गया कि capital over labour ratio India की और यूएसए की टू सम एक्सटेंट बराबर हो गई। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सिनारियो बिल्ड हुआ था। USA in fact capital abundant country है, या वहाँ पे कैपिटल इंटेंसिव कमोडिटीज़ अभी भी स्टिल ज़्यादा बनती हैं, लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन के पीरियड के अंदर कैपिटल ओवर लेबर रेशो इतनी ज़्यादा हुई इंडिया की कि वो यूएसए से जा मिली। इस पीरियड के अंदर फिर हुआ क्या, अल्टीमेटली जो पावर्टी जो एक ऑब्जेक्टिव रहा था थ्रू ट्रेड हम इसको रिमूव करें, जो हम लोगों ने लास्ट स्लाइड के अंदर भी डिस्कस किया, वो यहाँ पे पूरा होता हुआ नज़र नहीं आया। जो हमारे ऑब्जेक्टिव रहे डेवलपिंग कंट्रीज़ के, वहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा इसने बैकफायर किया और आपकी एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा मुतासर हुई। और उसकी एक रीज़न यही थी कि हम लोग ज़्यादा फोकस करते रहे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट के अंदर और हम लोगों ने जो अपने प्राइमरी जो सेक्टर्स थे उनको इग्नोर कर दिया और हम लोग जो कैपिटल गुड्स हैं वो ज़्यादा इंपोर्ट करते रहे, जिसकी वजह से टर्म्स ऑफ ट्रेड बुरी तरह मुतासर हुए। एंड then आपका जो ट्रेड गैप था डेवलपिंग कंट्रीज़ का वो बहुत ज़्यादा बढ़ा इस पीरियड के अंदर ख़ास तौर पे। और इवन अगर आप इंटरेस्टिंगली इस एक स्टडी को देखें जो मैं जिक्र कर रहा था डॉलर एंड क्रे की, बड़ा फेमस पेपर है ये, उनका रिसर्च आर्टिकल है trade growth and poverty relationships के अंदर। उसने इन इन दोनों ने क्या करने की कोशिश की, इन्होंने अगर आप इस टेबल की तरफ देखें यहाँ पे average growth of real GDP देखा गया रिच कंट्रीज़ का, ग्लोबलाइजर्स का एंड then non ग्लोबलाइजर्स का। तो यहाँ पे उन्होंने ओ ई सी डी कंट्रीज़ ली एंड प्लस जो कुछ लार्ज इनकम कंट्रीज़ ली और कुछ ग्लोबलाइजर्स लिए, जहाँ पे टैरिफ रेट्स काफ़ी सपोज़ कम था, जिसमें कुछ एशियन कंट्रीज़ पे थे जैसे ताइवान, कोरिया वगैरह, मले मलेशिया की बात कर लें आप, तो वहाँ पे आ, कम था, उसको उसने ग्लोबलाइजर्स का नाम दिया, टैरिफ रेट जिन्होंने कम रखे, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का या ग्लोबलाइज़र होने का एक इंडिकेटर लिया जाता है कि अगर कोई एक नेशन इंटरनेशनल लेवल पे अपने टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर्स को मिनिमम रखती है तो that nation will be called as globalizers. अब यहाँ पे जो ग्लोबलाइजर्स थे एंड नॉन ग्लोबलाइजर्स, तीन ग्रुप बनाए and then he they studied basically कि over the last five decade or so how these groups have responded regarding average growth of real GDP. अगर इसमें अगर कंपैरिजन किया जाए तो you will see a lot of basically significant difference in specifically in nineteen nineties and two thousands. तो अर्ली नाइनटीन सिक्सटीज़ में अगर आप देखें, सिक्सटीज़ के अंदर देखें अगर आप, तो rich countries were growing almost at the rate of 4.7 and then globalizers were at 1.4 and non globalizers were 2.4। लेकिन आफ्टर वन डेकेड आपके पास ग्लोबलाइजर्स ने uh, पहले से ज़्यादा सपोज एवरेज ग्रोथ बढ़ी उनकी एंड then rich countries की कम हुई और वो कॉन्टीन्यूसली डिक्रीज कर रही है average growth of real GDP. Then globalizers की अगर देखें तो वो ऑन एवरेज अगर या आप अदर देन अगर आप नॉन ग्लोबलाइजर्स के साथ कंपैरिजन करें या इवन रिच कंट्रीज़ के साथ करें तो यहाँ पे जो average growth of real GDP जो है वो तेज़ी से बढ़ रहा है। जैसे टू पॉइंट नाइन से नाइन था नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर, तो एटीज़ के अंदर ये थ्री पॉइंट फाइव हुआ। एंड then अगर आप एटीज़ से नाइन्टीज़ का अगर आप पीरियड देखें तो आपके पास फाइव तक ये एवरेज ग्रोथ किया and then it is stable at five at five point zero. At the contrary अगर आप देखें तो नॉन ग्लोबलाइजर्स ने ग्रोथ की है लेकिन इतनी तेज़ी से ग्रो नहीं कर सके। तो that is the reason जहाँ पे एक चीज़ हिस्टोरिकली ये देखी जा रही है कि डेवलपिंग कंट्रीज़ ने किस तरीके से इंडस्ट्रियलाइजेशन और ख़ास तौर पे जो इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का एक्सपीरियंस कुछ एज सच अच्छा नहीं रहा, उसकी निस्बत जिन्होंने टैरिफ रेट्स कम रखे या जो कंट्रीज़ ग्लोबलाइजर्स कहलाई या जिन्होंने वर्ल्ड ट्रेड को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया या दूसरी कंट्री के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड रखी, उन्होंने ज़्यादा तेज़ी से ग्रो किया।